भारत में सख्त कानून है, चाहे वह पुरुष हो या महिला, यदि वे हत्या, बलात्कार, धन शोधन या किसी भी प्रकार के आपराधिक गतिविधि में भाग लेते हैं और उन कानून तोड़ते हैं तो उन पर कानून के तहत आरोप लगाया जाता है और शायद उन्हें जेल हो सकती है। अगर उनका अपराध बहुत गंभीर है तो उन्हें आजीवन कारावास की सज़ा भी हो सकती है। यदि अपराध की प्रकृति अत्यंत जघन्य है तो मृत्युदंड दिया जाता है। कानून में अलग अलग सज़ाओं का जिक्र है। जब किसी व्यक्ति को निचली अदालतों द्वारा मौत की सज़ा दी जाती है और वे इसके खिलाफ अपील करना चाहते हैं तो वे उच्च न्यायालय में अपील कर सकते हैं। यदि उच्च न्यायालय निचली अदालत के फैसले से सहमत रहती है तो वे उच्चतम न्यायालय में अप्लाई कर सकते हैं। अगर Supreme Court फैसले में कायम रहता है तो भारत के राष्ट्रपति उनकी आखिरी उम्मीद है। भारत के राष्ट्रपति के पास मृत्युदंड प्राप्त कैदी की दया याचिका को स्वीकार या अस्वीकार करने की विशेष शक्ति है। 25 जुलाई 2022 को राष्ट्रपति बनने के बाद हमारी राष्ट्रपति Droupadi Murmu ने पहली बार किसी दया याचिका को खारिज कर दिया। बहुत खूब। उससे पहले के राष्ट्रपतियों ने दया याचिकाओं को स्वीकार या अस्वीकार करने की शक्ति का इस्तेमाल किया है। कार्यभार संभालने के बाद यह पहली बार था जब उन्होंने याचिका को खारिज कर दिया। यहाँ कहानी है। घटना 2008 की है। महाराष्ट्र के वसंत Sampat Dupare नाम के शख्स ने चार साल की बच्ची के साथ रेप किया और पत्थर मार मार कर उसकी हत्या कर दी। क्योंकि उसने जघन्य अपराध किया था, Droupadi Murmu ने उसकी दया याचिका खारिज कर दी। मामला 2008 से चल रहा था। वारदात के बाद युवक को जेल हो गई थी। निचली अदालत ने एक छोटी सी बच्ची से बलात्कार करने और उसे पत्थर मार मार कर मार डालने की जुर्म में मौत की सज़ा सुनाई। 26 नवंबर 2014 को बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी मौत की सज़ा सुनाई। 14 जुलाई 2016 को Supreme Court ने मौत की सज़ा का समर्थन किया और Dupare के राक्षसी कार्यों की निंदा की थी। Dupare ने बच्ची को बहला फुसला कर उसके साथ दुष्कर्म किया और फिर पत्थर मार मार कर उसकी हत्या कर दी, इसलिए उन्हें मौत की सज़ा सुनाई गई थी। 3 मई 2017 को Supreme Court ने वसंत Sampat Dupare की पुनर्विचार याचिका खारिज कर दी।
28 मार्च 2023 को राष्ट्रपति सचिवालय को इस मामले पर केंद्रीय गृह मंत्रालय से दया याचिका की सिफारिश मिली। राष्ट्रपति ने 10 अप्रैल 2023 को दया याचिका खारिज कर दी थी। 28 अप्रैल 2023 को स्थिति की पुष्टि की गई। फांसी की सज़ा की तारीख, समय और अन्य तैयारियां जल्द शुरू होंगी। Droupadi Murmu ने बहादुरी से आरोपी की दया याचिका खारिज कर दी। बहुत खूब।